नमस्कार, मैं विवेकानंद और आप देख रहे हैं News4Nation. JDU में क्या कुछ चल रहा है? क्या सिर्फ ललन सिंह ही नाराज हैं या फिर नाराज नेताओं की संख्या एक से अधिक है? हालांकि nitish kumar डैमेज कंट्रोल की कोशिश में जुटे हैं, मनाने का दौर जारी है, लेकिन क्या जो नाराज नेता हैं वे मान गए हैं? हम आज इसी के बारे में आपको बताएंगे, बताने की कोशिश करेंगे कि आखिर जो नेता नाराज हैं, हालांकि आधिकारिक तौर पर नाराजगी की बात को सिरे से खारिज किया जा रहा है, लेकिन हकीकत यही है कि न सिर्फ ललन सिंह जो JDU के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं वह नाराज हैं, बल्कि nitish kumar कैबिनेट के एक वरिष्ठतम मंत्री भी नाराजगी की श्रेणी में खड़े हैं, यानी कि वो भी नाराज हैं। नाराज nitish kumar को लेकर के हैं। न, जिस तरह से nitish kumar को लेकर के चर्चा जारी है कि पार्टी के अंदर उनको लेकर नाराजगी है, तो उस नाराजगी की कड़ी में ललन सिंह तो हैं ही, विजेंद्र प्रसाद यादव जो JDU के वरिष्ठ नेता हैं, वरिष्ठतम मंत्री हैं, उनके बारे में भी चर्चा है कि वे नाराज हैं। nitish kumar उन्हें मनाने की कोशिश कर रहे हैं। कहा जा रहा है कि पिछले दो दिनों से nitish kumar की तरफ से या फिर उनके खेमे की तरफ से नाराज नेताओं को मनाने की कोशिश की जा रही है। विजेंद्र प्रसाद यादव के बारे में कहा जा रहा है कि nitish kumar का हाल के दिनों में जिस तरीके की, की भाषा रही है या फिर विधानसभा में उन्होंने जिस तरीके का वक्तव्य महिलाओं को लेकर के दिया या प्रजनन दर बढ़ने से रोकने को लेकर के दिया, उससे भी ऊर्जा मंत्री काफी नाराज थे, काफी खफा थे। उनका कहना था कि nitish kumar का जिस तरीके से व्यवहार हुआ है या फिर जिस तरीके की, के स, की भाषा का प्रयोग कर रहे हैं, उससे कहीं ना कहीं लोगों में उनको लेकर के गुस्सा है और इससे पार्टी को नुकसान हो रहा है। पार्टी सूत्र यही बता रहे हैं, JDU के जो सूत्र हैं वे यही बता रहे हैं कि कई ऐसे मुद्दे हैं, मुद्दे हैं जिसको लेकर के विजेंद्र प्रसाद यादव जो JDU के वरिष्ठ नेता हैं, ऊर्जा मंत्री हैं, लगातार नीतीश कैबिनेट में भी वे मंत्री का जिम्मा संभाल रहे हैं, वे इन दिनों नाराज चल रहे हैं। उनके खेमे में कई ऐसे विधायक हैं जो उनके साथ हैं और यह भी कहा जाता है, यह ऑन रिकॉर्ड बात है कि nitish kumar ने भरी मंच, भरी सभा में कहा था कि विजेंद्र प्रसाद यादव के कहने पर ही वे महागठबंधन से एक बार फिर से उनका संबंध हुआ, यानी कि महागठबंधन की सरकार बनी है। तो विजेंद्र प्रसाद यादव के बारे में कहा जा रहा है कि वे नाराज हैं। नाराजगी की कई वजह हैं, लेकिन एक दो जो वजह निकल करके सामने आ रही है कि nitish kumar का जिस तरीके से की भाषा का प्रयोग कर रहे हैं, या फिर यह भी कहा जाता है कि विजेंद्र यादव पर दूसरे खेमे का दबाव है, क्योंकि जिस महागठबंधन में की सरकार जब बनी थी तो जो टर्म कंडीशन था उसे अब nitish kumar फुलफिल नहीं कर रहे हैं। इसको लेकर के भी विजेंद्र प्रसाद यादव नाराज हैं। तो न सिर्फ ललन सिंह नाराज हैं, बल्कि जो कद्दावर मंत्री हैं नीतीश कैबिनेट के, वे भी नाराज हैं। लेकिन जो जानकारी है उसके अनुसार परसों से ही, दो दिन पहले से ही nitish kumar डैमेज कंट्रोल मनाने की कोशिश की जा रही है। आज भी आज भी विजेंद्र प्रसाद यादव मुख्यमंत्री आवास पहुंचे थे और करीब 20 से 25 मिनट तक मुख्यमंत्री Nitish Kumar से बात की है। हालांकि बातचीत क्या हुई इसके बारे में कोई जानकारी नहीं है, लेकिन चर्चा यही है, पार्टी के जो सूत्र हैं, जो अंदरूनी सूत्र हैं, वो यही बता रहे हैं कि JDU के अंदर खाने सब कुछ स्मूथ करने यानी कि नॉर्मल करने की कोशिश की जा रही है। कल भी हमने एक JDU के वरिष्ठ नेता से बात की थी तो उन्होंने कहा था कि 29 आते आते उसके पहले सब कुछ JDU के अंदर सामान्य कर लिया जाएगा, यानी कि ललन सिंह को भी मना लिया जाएगा और अन्य जो नेता यानी कि विजेंद्र प्रसाद यादव के बारे में जो चर्चा की जा रही है कि वे भी नाराज हैं, उनको भी मना लिया जाएगा। और इसी कड़ी में आज विजेंद्र यादव मुख्यमंत्री आवास पहुंचते हैं और वहां जाकर के Nitish Kumar से मुलाकात करते हैं। तो इसके बाद यह चर्चा चल पड़ी है कि Nitish Kumar एक्टिव हो गए हैं और जिनके बारे में भी जानकारी लग रही है कि वे नाराज हैं, उनसे लग, मिल करके उनकी नाराजगी दूर करने की कोशिश की जा रही है। यानी कि JDU में सब कुछ ऑल मतलब ऑल is well करने की कोशिश मुख्यमंत्री की तरफ से की जा रही है। हाँ, देखने वाली बात होगी कि 29 तारीख को जब राष्ट्रीय कार्यकारिणी कार्यकारिणी की जब बैठक होगी दिल्ली में, तब कुछ क्या कुछ निकलता है। लेकिन अभी Bihar की राजनीति में JDU के अंदर खाने जो उठापटक का दौर जारी है उसको लेकर के चर्चा जारी है। भारतीय जनता पार्टी से लेकर के जो सहयोगी दल है Nitish Kumar की आरजेडी, वो भी लगातार JDU के अंदर खाने की लड़ाई पर बारीकी से नजर रखे हुई है। अधिक अपडेट्स के लिए देखते रहिए News4Nation. नमस्कार।